Square root of 1814409 बिल्कुल आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। स्क्वायर रूट को हम mathematics में किसके द्वारा लिखते हैं? अंडर रूट के द्वारा लिखते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम अपना डिवीजन मेथड काम में लेने वाले हैं। स्क्वायर रूट के दोस्तों हम खूब सारे पहले क्वेश्चन सोल्व कर चुके हैं, उन्हें आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इस मेथड को हम Hindi में क्या कहते हैं? आपका भाग विधि के नाम से भी जाना जाता है, जो ऐसी विधि है जिसके द्वारा आप किसी भी नंबर का कुछ चंद सेकंड में इसको रूट निकाल सकते हैं अच्छी प्रैक्टिस के बाद। ओके, तो देखिए हम इसमें यहाँ पर केवल 3 स्टेप में समझ लेंगे इसको, भाग विधि को। शुरुआत करते हैं। देखिए फर्स्ट स्टेप 1 2 1 2 1 2 और 1। क्या समझ आया? 2 डिजिट को साथ लेना है और उनको पेयर बनाते हुए आगे बढ़ना है। ठीक है, जो अंदर आपका संख्या बच गया, चाहे वो एक अंक की है या दो अंक की है, यानी सिंगल डिजिट या डबल डिजिट की है, उसको हम बाहर लेंगे। कितना है यहाँ पे सिंगल डिजिट नंबर है, कितना है आपका दोस्तों? 1 है। अब इस 1 के आधार पर हम एक ऐसी संख्या का चुनाव करेंगे जिसका खुद के साथ गुणा करने पर जो आपकी संख्या आ रही है वो इस 1 के बराबर या लेस देन 1 रहनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए क्या है आपका 1 जो इक्वल टू इस 1 के है। ओके, समझ आ गया बात। ठीक है, तो यहाँ पे हमने डायरेक्ट इसको ले लेना है, आगे कोई चेक करने की जरूरत ही नहीं है। यदि लेस देन आता है तो फिर हम आगे एक संख्या लेकर चेक करते हैं, उससे ग्रेटर देन आ जाता है तो उससे पहले वाली ली जाती है। ठीक है, वो हम अन्य एग्जाम्पल में समझ चुके हैं। अब देखिए दूसरा स्टेप, इसको यहाँ पे ऐसे अरेंज करेंगे, इसका जो गुणा है इसको यहाँ लिखेंगे, इस संख्या को जिसको हमने लेकर चल रहे हैं उसको एक बार यहाँ ऊपर लिखा जाता है। उसके बाद अगला स्टेप, तीसरा स्टेप, इसको प्लस किया जाता है। 1 + 1 2, 1 - 1 0। और अगला जो ग्रुप है देखिए 2 डिजिट में ही लेकर चलना, ये ध्यान रखें, इसको हम यहाँ ले आएंगे। ओके, यहाँ तक कोई बात नहीं है, इंपॉर्टेंट समझ आया कुछ। अब देखिए ये जो स्टेप हमने यहाँ पे किया था किसके लिए किया था? 1 के लिए। अब ये जो 81 है इसके लिए हम सेम स्टेप रिपीट करेंगे, यानी आपकी जो 3 स्टेप वापस रिपीट होने शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा तरीका बदल जाएगा। यहाँ आपका ये जो 2 है, 2 के साथ ऐसी कौन सी संख्या लें उसका मल्टीप्लाई करें कि आपका 81 के बराबर या उससे कम आना चाहिए, यानी इक्वल टू 81 और लेस देन 81 हमें वैल्यू प्राप्त हो। तो देखिए यदि हम 2 के साथ कितना लें, देखिए 4 लें, 4 का मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा, 416, एक री चला गया, यानी 96 आ गया। 96 देखिए आपका 81 से क्या है, बड़ा है, यानी हम 4 को नहीं ले सकते। लेकिन जैसे हम 3 लेते हैं तो देखिए आपको स्पष्ट दिखाई देगा कितना आ गया, 69, तो क्या लेस देन 81 है, ठीक है। ओके, तो हमने 3 को ले लिया। ओके, ऐसे संख्या को लिया जाता है। उसके बाद करना क्या है, इसको ऐड करना है। जिस संख्या को लेकर चल रहे हैं उसको दोस्तों एक बार यहाँ ऊपर लिखा जाएगा। उसके बाद हम इसको माइनस करते हैं। अगला जो ग्रुप है कितना है देखिए 44, इसको हम यहाँ लेके आ गए। उसके बाद ये जो 26 है इसके साथ ऐसी कौन सी संख्या है उसका मल्टीप्लाई करें कि आपका लेस देन ये आना चाहिए। तो देखिए मुझे स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर मैं जैसे 5 को लूँगा और यहाँ पे कैरी होके वो ज़्यादा चला जाएगा, तो मैं 4 को लेता हूँ। ओके, ऐसे आप देखिए चेक कर सकते हैं, इसका फर्स्ट 2 डिजिट और इसका फर्स्ट 2 डिजिट, यहाँ पे 5 को मल्टीप्लाई कीजिए, 5 अंक 30, 3 कैरी आ गया, 10 और 3 13, यहाँ पे कितना आएगा, फर्स्ट में 13 आएगा, यहाँ फर्स्ट में कितना 12, यानी वो 5 को लेने से बड़ा आ रहा है तो हम उससे एक नीचे आ गए, किस पे आ गए, 4 पे। 4 का मल्टीप्लाई किया, 4 16, 6 चौक 24, 25, 2 कैरी आ गया, 8 2 कितना 10। ओके, किसको लिया हमने दोस्तों, 4 को लिया, जिसको लेकर चलेंगे उसको एक बार यहाँ लिख देंगे। उसके बाद अगला क्या स्टेप है, इसको हम माइनस करेंगे। हमने माइनस किया तो कितना आ गया यहाँ पे 8। देखिए कैसे ये उसको उधार देगा, ये आगे उधार देगा, यहाँ पे 13 माइनस 5 कितना, फिर 8 आ गया, यहाँ पे आपका 1 आ गया। ओके, जो अगला ग्रुप है उसको हम यहाँ लेके आ जाएंगे और इसको ऐड किया जाएगा। अब दोस्तों हम इसके साथ ऐसी कौन सी संख्या लें उसका गुणा करें कि आपका ये आना चाहिए। तो देखिए आप ऐसे कंपेयर करके चेक कर सकते हैं, 7 संग 42, 4 के आ जाएगा, 14 4 18, यहाँ पहले कितना 18, यानी हम एक बार तो उसको लेके देखते हैं। देखिए 7 को यदि बड़ा आ जाता है तो फिर हम 6 पे आ जाएंगे, 7 7 49, 4 के 7 8 56, 4, ठीक है, 6 के 7 संग 42, 6 48, 4 14 4 18, एग्जैक्ट देखिए ये आ गया, माइनस किया 0 आ गया। किसको लिया हमने, 7 को, जिसको लेकर चलेंगे एक बार यहाँ लिखते चलेंगे। उसके बाद देखिए 0 आ गया है। आगे हमारे पास कोई भी ऐसा ग्रुप नहीं बचा हुआ है जिसको हम लें और आगे प्रोसेस करें, तो हमारा प्रोसेस कंप्लीट हुआ। यह जो दोस्तों यहाँ पर आपका वैल्यू निकला है, कितना निकला है, 1347, ये आप स्क्वायर रूट का वैल्यू है। ओके, तो इस तरीके से हमने अपना अभी डिवीजन मेथड के द्वारा स्क्वायर रूट पता किया। video कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले video में फिर मिलते हैं।